Kadeemi Kitab.
एक समय के बात है कि एक गांव की रोशनियों और खुशियों के माहौल में एक लड़का रहता था जिसका नाम राजू था। राजू अपने वालिदैन के साथ रहता था। राजू ने हमेशा अपने माँ बाप के ख्वाहिशों को पूरा करने की कोशिश की। इनकी मोहब्बत का शुक्रिया अदा किया। एक दिन गांव में एक नाजिम ने एक Kadeemi Kitab का हिस्सा जो महफूज कर गया था जिसके बारे में चर्चा शुरू की। ये किताब गांव में मारूफ थी क्योंकि इसमें कदीमी दास्तां, राज और सिखाने के लिए सबक आमोज़ मवाद शामिल थे। लेकिन इस दफ़ा किताब के एक हिस्से के गायबी सबके ध्यान को खींच गई। राजू को भी इस किताब के कदर का इल्म दी और इसने फिक्रमंदी से सोचना शुरू किया कि किताब को किसने चोरी किया। दिन गुजरता गया लेकिन किताब का हल नहीं मिला। राजू ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर किताब को ढूंढना शुरू किया लेकिन कोई भी नतीजा नहीं निकला। खौफनाक राज को हल करने की कोशिश में गांव के हर कोने को तलाशना शुरू किया। एक दिन वो एक पुराने इलाके की तरफ जा रहा था जहां कुछ लोग खौफनाक किस्से सुनाते थे। वहां पहुंचकर राजू ने एक बूढ़े से पूछा जिसको किस्से सुनाने का मकाम दिया गया था। बूढ़े आदमी ने राजू को एक दास्तां बताई जो उसी कदर दिलचस्प और मालूमाती थी जितना कि राज बौके वो राज अपने आप में एक झलक देखा रहे थे। दास्तां के आखिर में बूढ़े ने कहा, राज एक मुख्फी चीज हमेशा वही होते हैं जहां आप तलाश करना चाहते हैं, लेकिन आपको अपने नजर महफूज रखने चाहिए। राजू को इस बात के अहमियत समझ आए और वो वापिस गांव के तरफ रवाना हुआ। घर वापिस आकर राजू ने ख्वाबों में किताब की जगह पर पहुंचा जहां किताब का हिस्सा महफूज किया गया था। किताब की जगह मुलाकात करके राजू ने उसको उठाया और चूंकि वो ख्वाब में भी आया था उसने उसे वापिस उसकी जगह पर रख दिया। राज हल हो गया और किताब का हिस्सा वापिस आ गया था और गांव में एक बड़ा जश्न मनाया गया। राजू ने सबको बताया कि राज उसी जगह पर होता है जहां कभी इंसान नहीं सोचता। इस दास्तां से हमें यह सीखने को मिलता है कि कभी कभार हल सवालात और मुश्किलात हमेशा हमारे करीब होते हैं, बस हमें ध्यान रखना होता है और सब्र के साथ इनका हल तलाशना होता है।